पारशिवनी तहसील सीमा के अंतर्गत पाला सावली ग्राम में जिला परिषद प्राथमिक स्कूल की अध्यापिका को भूतपूर्व कामगार महिला संगीता डोनारकर ने गाली गलौज कर उसे जान से मारने की धमकी दी। वहीं उसका मोबाइल छीनकर फर्श पर पटक दिया। यह घटना 2 जुलाई 2022 की सुबह 9 बजे की है। जानकारी के अनुसार संगीता लक्ष्मण डोनारकर उर्फ संगीता जयदेव पिलारे यह महिला बच्चों के लिए शालेय पोषण आहार के लिए काम कर रही थी। साल 2020 में इस महिला को शाला व्यवस्थापन समिति ने किसी कारणवश कार्यमुक्त कर दिया था। उसके बाद इस कार्य के लिए दूसरी महिला को शालेय पोषण आहार तैयार करने के लिए स्कूल में रखा गया, पर 2 जून 2022 को संगीता डोनारकर स्कूल में आकर वहां कार्यरत शिक्षिका को गाली गलौज कर मारपीट की। वहीं उसका मोबाइल छीनकर फर्श पर पटक दिया। वहीं वहां बना पोषण आहार की गंजी उठाकर खुद ही बच्चों को पोषण आहार वितरण करने लगी और मुझे इस स्कूल से कोई निकाल नहीं सकता, अगर किसी ने मेरे खिलाफ कार्रवाई की तो मैं उसे मार दूंगी, इस तरह की धमकी देकर धमकाने लगी। अगर मुझे इस नौकरी से निकाल दिया तो मैं बच्चों के लिए बने पोषण आहार के खाने में जहर मिला दूंगी, इस तरह की धमकी देकर धमकाने लगी। मामला गंभीर होता देख शिक्षिका ने पारशिवनी पुलिस विभाग में इसकी शिकायत दर्ज की। वहीं संगीता डोनरकर स्कूली बच्चों के माता पिता को गाली गलौज कर धमका रही है। यह सभी देखते हुए गांव वालों ने एकत्रित होकर पारशिवनी पुलिस में इसकी शिकायत दर्ज की, जहां सोमवार को 50 से 60 महिला और पुरुष पारशिवनी पुलिस में शिकायत दर्ज करने आए थे। इसकी शिकायत दर्ज होते ही पारशिवनी पुलिस हरकत में आते हुए इस महिला के खिलाफ शिकायत के तर्ज पर धारा 353 के तहत संगीता के ऊपर मामला दर्ज किया गया है। गांव वालों को यह महिला खुलेआम गाली गलौज करती है और जान से मारने की धमकी देती है। यह वारदात हमेशा इस महिला की ओर से होता देख गांव वालों में दहशत पनपती जा रही है, जिसकी वजह से प्रशासन से गुहार लगाते हुए लोगों ने इस महिला के ऊपर जल्द से जल्द कार्रवाई करने की मांग निवेदन द्वारा प्रशासन से की है। पारशिवनी पुलिस घटना की गंभीरता को देखते हुए महिला के ऊपर कार्रवाई कर रही है।
धमक्या दिल्याने गावकरी दहशतीत आहे. त्यामुळे यांनी प्रशासनाकडे तक्रारी केल्या. त्या तक्रारीची दखल आतापर्यंत प्रशासनाने घेतली नाही. त्यामुळे गावकऱ्यांनी एकत्र येत पारशिवनी पोलीस येथे पुन्हा जेव्हा तक्रारी केली, जोपर्यंत त्या महिलेवर गुन्हा दाखल होत नाही किंवा तिला ताब्यात घेत नाही तोपर्यंत हे लोक त्या शाळेमध्ये आपल्या मुलांना पाठवणार नाही असं यांनी निश्चय केलेला आहे.